स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। आईटीआई कैंडिडेट्स के 2014 से लेकर 2021 सत्र के बैक पेपर यानी सप्लीमेंट्री एग्जाम्स कंडक्ट हुए थे, जो कि दिसंबर मंथ में दो फेज में ऑलरेडी ख़त्म हो चुके हैं, जिसको एनसीवीटी ने कंडक्ट कराया था। अभी जैसे आपके एग्जामिनेशन ख़त्म हुए, आप सभी के एंड इवन सभी छात्रों का होता भी है, जैसे एग्जामिनेशन हमारा ख़त्म होता है हमें इंतज़ार होने लगता है अपने रिजल्ट का कि हमारा रिजल्ट कब आएगा। और ऑलरेडी बहुत डिले हो भी चुका था बैक पेपर बहुत सारे कैंडिडेट्स का, तो उनका ये चिंता करना कि रिजल्ट कब आएगा रियल में जायज़ भी है। तो ऐसे आप सभी के बहुत सारे कमेंट टेलीग्राम पर भी आए, साथ में मेल भी आया कुछ कैंडिडेट्स का, एंड आपने वीडियोज़ पे भी कमेंट किए कि सर बैक पेपर का रिजल्ट कब आएगा। तो उसी के बिहाफ पे वीडियो हम आपके लिए बना रहे हैं। तो प्लीज़ चैनल पे नए हैं तो पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा आप लोग, जिसके आपको सारी अपडेट और इन्फॉर्मेशन के साथ साथ पढ़ाई की भी वीडियोज़ यहाँ चैनल पे रेगुलर बेसिस पे मिलती रहती हैं अलग अलग प्लेलिस्ट के माध्यम से। एंड प्लीज़ अगर आप चैनल की वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं तो या तो आप शेयर कर सकते हैं, नहीं तो शेयर नहीं कर सकते तो कम से कम आप प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपके बिना लाइक के वीडियो आगे नहीं बढ़ सकती कोई भी चैनल की। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा जिससे सभी तक इन्फॉर्मेशन पहुँच सके। अब यहाँ हम बात करेंगे बैक पेपर की, बैक पेपर जो आपका हुआ उसका रिजल्ट कब आएगा। तो रिजल्ट्स में थोड़ा डिले हो सकता है, और डिले क्यों हो सकता है उसके बारे में भी यहाँ पे हम बात करने वाले हैं। ठीक है, रिजल्ट आप कैसे चेक करते हैं आप सभी को पता ही, यहाँ पे आप एंटर करते हैं अपनी डिटेल, फिर आपका रिजल्ट दिखता है। अब जो रिजल्ट आपका आईटीआई का बनता है, रिजल्ट्स कैसे बनते हैं पहले उसके बारे में अगर यहाँ हम बात करें तो आपका एक तो होता है सीबीटी एग्जाम, जिसमें आप देते हैं ट्रेड थ्योरी के एग्जाम, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के एग्जामिनेशन एंड साथ में वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस के। और जो नए सत्र के बच्चे हैं वो ड्राइंग का भी एग्जाम इसी में दे रहे हैं, उनकी अभी यहाँ पे थोड़ी सी बात नहीं करेंगे। दूसरा एग्जाम आपका होता है ऑफलाइन मोड में। ठीक है, ऑफलाइन मोड में आप देते हैं ईडी और प्रैक्टिकल। ठीक है, तो जो आपका रिजल्ट बनता है कंबाइंड होके इन सभी के साथ फिर आपका एक मार्कशीट बनता है और जनरेट होता है। अगर इनमें से किसी भी एक चीज़ का नंबर आपका नहीं चढ़ा है, आप फेल हैं, तो आपका मार्कशीट या सर्टिफिकेट जनरेट नहीं होता और रिजल्ट फिर आपका फेल शो करता है। तो सीबीटी एग्जाम तो एनसीवीटी कंडक्ट कराता है, ऑलरेडी हो चुका है, लेकिन ऑफलाइन एग्जाम जो ईडी और प्रैक्टिकल होता है उसकी जिम्मेदारी होती है स्टेट डायरेक्टरेट की। ईडी और प्रैक्टिकल के जो आपके एग्जामिनेशन होते हैं उसको हर स्टेट अलग अलग लेते हैं, फिर वो डेटा को एनसीवीटी पे अपलोड करते हैं, उसके बाद आपका फाइनल रिजल्ट पब्लिश होता है। तो ईडी और प्रैक्टिकल के भी बैक पेपर होने हैं। इसकी बैक पेपर की जो फीस है वो यूपी स्टेट में तो ली जा रही है, स्पेशली राजस्थान से भी कुछ कैंडिडेट्स का था कि वहाँ फीस जमा की गई है, लेकिन कुछ स्टेट की तरफ से अभी कोई नोटिस नहीं आया है। यूपी में आया था कि इकतीस दिसंबर लास्ट डेट है। ईडी और प्रैक्टिकल के लिए पोर्टल भी ओपन था, वहाँ से कैंडिडेट्स को अलाउ किया जा सकता था। बाकी स्टेट में भी जल्दी आ जाएगा। आप किस स्टेट से हैं वहाँ पे ईडी एंड प्रैक्टिकल की फ़ीस जमा हो रही है या नहीं, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और इसके लिए आप लोग अपने आईटीआई से ज़रूर कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा।
तो मेरा जहाँ तक इसमें अजम्पशन है, क्योंकि अभी तक कोई ऑफिशियल लेटर नहीं है, जनरली जब आपके फ्रेश एग्जाम होते हैं, जैसे ईडी प्रैक्टिकल पहले हो जाए फिर सीबीटी हो जाए, उस केस में सीबीटी एग्जाम होने के एक महीने के अंदर अंदर रिजल्ट जारी कर दिया जाता था। तो अभी आपका एग्जाम खत्म हो गया सीबीटी, लेकिन कुछ कैंडिडेट ऐसे भी हो सकते हैं जिनका मान लीजिए एम्प्लॉयबिलिटी स्किल में बैक हो और प्रैक्टिकल में बैक हो, तो एम्प्लॉयबिलिटी स्किल तो उन्होंने दे दिया लेकिन प्रैक्टिकल नहीं दिया। या मान लीजिए थ्योरी में बैक हो, ट्रेड थ्योरी में, और ईडी में बैक हो ऑफलाइन जो सेमेस्टर सिस्टम के हैं कैंडिडेट, तो उस केस में थ्योरी का एग्जाम तो हो गया लेकिन ईडी का नहीं हुआ, तो फिर रिजल्ट प्रोसेस करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। तो यहाँ पे मेरा अजम्पशन यही कहता है कि आपके रिजल्ट्स में थोड़ी सी अभी देरी हो सकती है, क्योंकि आधा अधूरा रिजल्ट एनसीवीटी शायद नहीं जारी करेगा। हाँ, ये हो सकता है कि सीबीटी का डेटा वो पूरा अपने पोर्टल पे अपलोड कर लेंगे, सब कुछ सिस्टमेटिक तरीके से रख लेंगे, जैसे उनके पास ईडी और प्रैक्टिकल के नंबर्स पहुँचेंगे स्टेट डायरेक्टरेट से, अलग अलग स्टेट से, फिर वो रिजल्ट्स को एक साथ कंपाइल करके जारी कर सकते हैं। क्योंकि जब आधा अधूरा रिजल्ट जारी होगा तो फिर उसमें गलतियाँ होंगी, फिर से एक पैनिक क्रिएट होगा, तो शायद ये रिजल्ट अभी आपका जारी ना किया जाए। जनवरी के महीने में हो सकता है ईडी और प्रैक्टिकल के बैक पेपर कंडक्ट हो जाए लास्ट तक, उसके बाद फाइनल आपका रिजल्ट जो है फेब मंथ में जारी हो सकता है, या मे बी मार्च भी जा सकता है अगर डिले होता है बाकी स्टेट की तरफ से। तो देखिए, मेरा सिर्फ ओपिनियन कहता है, क्योंकि किसी भी एग्जामिनेशन का हम लोग अगर डिपार्टमेंट से जुड़े हैं तो पता होता है किसी भी एग्जामिनेशन का कैसे कंडक्ट हो रहा है, फिर उसके बाद कैसे रिजल्ट प्रोसेस होता है, तो इन सब में टाइम लग सकता है। दूसरा टाइम इसलिए भी लगेगा, आप सभी को पता है कि जो बैक पेपर कराए गए हैं 2014 से लेके 2021 सत्र तक के बैक पेपर करवाए गए हैं, तो ईच एंड एवरी ईयर का सेमेस्टर सिस्टम का, एनुअल सिस्टम का डेटा मेंटेन करना, प्रिपेयर करना, इसमें भी आपका टाइम लगने वाला है। अभी जो रिसेंट में एग्जामिनेशन हो रहा है अलग बात, उसमें टाइम नहीं लगता क्योंकि ऑनलाइन मोड वाले तुरंत मिल जाते हैं डेटा। एंड ईडी और प्रैक्टिकल में भी डीजीटी ने थोड़ा सा स्ट्रिक्ट किया गाइडलाइन की within three to four days examination के आपको नंबर अपलोड करना है पोर्टल पे, तो अब टाइम नहीं लगता। लेकिन अभी जो हुआ है यहाँ पे एग्जामिनेशन अलग अलग सत्र का एक वर्षीय, दो वर्षीय, फिर सेमेस्टर सिस्टम का अलग, एनुअल सिस्टम का अलग, इन सब डेटा को कंपाइल करने में थोड़ा सा वक्त लग सकता है डिपार्टमेंट को, क्योंकि मैन पावर तो उतनी ही रहती है। लेकिन अभी डीजीटी ने, एनसीवीटी ने एंड स्टेट डायरेक्टरेट ने ये लिया एक चैलेंज की तरह इसको, हम 2014 से 21 तक के सभी कैंडिडेट का बैक पेपर जो भी है सब निपटाएंगे, तो उसमें थोड़ा सा आपका डिले हो सकता है। इस वजह से हम ये कह रहे हैं यहाँ पे, क्योंकि अभी ईडी प्रैक्टिकल के एग्जाम किसी भी स्टेट में जो बैक पेपर है 14 से लेके आपके 21 तक के, वो अभी कंडक्ट नहीं हुए हैं, सिर्फ उनकी फ़ीस जमा हो रही है। तो यही मेरा एक ओपिनियन था, हो सकता है आपका ओपिनियन से वेरी भी कर सकता है, लेकिन ऐसा ही होने की पूरी संभावना है, क्योंकि अभी तक ऐसा कोई डीजीटी की तरफ से या जो एनएससीआईटी ने एग्ज़ाम कराया एनसीवीटी की तरफ से, ऐसा कोई अभी तक लेटर नहीं आया कि हम एग्जामिनेशन का रिजल्ट कब तक जारी करेंगे। हाँ, ये लेटर ज़रूर आया था कि स्टेट डायरेक्टरेट जो है वो अब फ़ीस अपनी ले सकते हैं, जैसे यूपी स्टेट से आया था, इसके साथ ही साथ आपका राजस्थान से भी एक लेटर आया था एंड फीस वहाँ पे जमा होनी भी स्टार्ट हुई थी। तो आप लोगों से फिर से हम आग्रह करेंगे कि आप लोग ज़रूर अपने आईटीआई से कॉन्टैक्ट करिएगा, वहीं से आपको सही जानकारी मिल पाएगी। आप फीस वहाँ कांटेक्ट करके ज़रूर जमा कीजिएगा, नहीं तो आप पोर्टल पर अगर अलाउ नहीं होंगे तो आपका फिर ईडी और प्रैक्टिकल का बैक पेपर फिर से छूट सकता है। एंड अभी अगर छूटेगा तो फिर अब आपको लंबा इंतज़ार करना पड़ सकता है। स्पेशली जो सेमेस्टर सिस्टम के कैंडिडेट हैं 2018 के पहले वाले, उनके लिए तो एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी, अगर आप अपना आईटीआई क्लियर करना चाहते हैं तो अपने आईटीआई से आप कॉन्टैक्ट करके फ़ीस ज़रूर अपनी सबमिट कराइएगा। बाकी कोई अपडेट इन्फॉर्मेशन आती है तो आप तक हम ज़रूर पहुंचाएंगे। प्लीज़ चैनल के साथ जुड़ जाइएगा। जल्दी हमारी फैमिली भी 2 लाख की होने वाली है एंड नए साल से पहले पहले अगर हो जाती है तो काफ़ी अच्छा सरप्राइज़ आप लोगों के लिए हम नए साल में भी लेकर आने वाले हैं। Thank you very much. मिलते हैं अगले अपडेट के साथ अगले वीडियो में। तब तक आप सभी लोग बने रहिएगा चैनल पे। वीडियो को लाइक एंड शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ख्याल रखिएगा अपना, पढ़ाई लिखाई अपनी अच्छे से करते रहिएगा। Thank you.